सो आ गए हैं Ugc net exam के लिए Study Bharat के स्पेशल GUESS PAPER, जिसमें आपको मिलेगा संभावित प्रश्नों का विशेष संग्रह, यानी कि अब होगा स्मार्ट वर्क के साथ फाइनल रिवीजन और सिलेक्शन होगा 100%। इसमें आपको मिलेंगे 10 best guess paper with detail solution के साथ, और इसमें वो most important question answer cover हैं जो आपके एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। यानी कि इन GUESS PAPER के बाद आपका सिलेक्शन पक्का है। PAPER 1 के GUESS PAPER की कॉस्ट है only 100 rupees and PAPER 2 के GUESS PAPER की कॉस्ट भी है 100 रुपीज़। ये सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हैं, तो जल्दी से आपको हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करना है। आपको लिखना है GUESS PAPER, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। आप इसे INSTAMOJO के डिजिटल स्टोर से भी परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करूँ तो C B, C B C S की फुल फॉर्म थी, स्वयं प्रभा था, टीचिंग जनरेशन था, ठीक है। Evening शिफ्ट में देखिए स्वयं प्रभा आया, स्वयं आया और मूक आया। रिसर्च में देखिए हाइपोथेसिस था मॉर्निंग में, रिसर्च टाइप था, मेथड था, और शाम की शिफ्ट में Evening में रिसर्च टाइप्स और मेथड था। तो कॉम्प्रिहेंशन की बात करें दोनों ही शिफ्ट में इजी लेवल ही था, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था, <clears throat> ठीक है। और साथ में देखिए जो मॉर्निंग शिफ्ट में बात करें कम्युनिकेशन की, उसमें कम्युनिकेशन बैरियर था, कम्युनिकेशन टाइप्स था, और Evening में ओनली कम्युनिकेशन बैरियर था। देखिए और एक दो और क्वेश्चन थे Evening शिफ्ट में, लेकिन बात हुई थी मेन बैरियर्स की, तो मेन बैरियर्स के क्वेश्चन आए थे। यूनिट 5 की बात करें मैथ्स की, तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट था मॉर्निंग में, compound interest and percentage ratio था, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना था और परसेंटेज रेशियो था। शाम की शिफ्ट में मैथ्स में देखिए profit and loss percentage ratio ये था। घूम फिर के देखिए वही आते हैं, अगर आपको परसेंटेज एवरेज रेशियो आती है तो आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। और यूनिट 6 में देखिए सुबह आया था सव्यभिचारा, सव्यभिचारा क्या है और फैलेसी आई थी। और शाम के शिफ्ट में Evening में अनुमान और साइलॉक्स था। उस पर देखिए यूनिट 7 में मॉर्निंग शिफ्ट में डाटा इंटरप्रिटेशन था मॉडरेट लेवल, और Evening में भी मॉडरेट लेवल ही था, कैलकुलेशन थी, थोड़ी लंबी कैलकुलेशन थी। और आईसीटी की बात करें यूनिट 8 की, मॉर्निंग शिफ्ट में कोड का क्वेश्चन था, ठीक है, और वॉलेटाइल नॉन वॉलेटाइल उसका क्वेश्चन था, ठीक है, और कंप्यूटर से क्वेश्चन था। शाम की शिफ्ट में S R D M, D R A M, R O M ROM से था, ब्लॉग मैक से क्वेश्चन था, फुल फॉर्म थी। और यूनिट 9 पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट की बात करें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उसके बाद वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, इसके क्वेश्चन थे। और यूनिट 9 में देखिए sustainable development goal, millennium development goal कितने हैं, ये वगैरह क्वेश्चन आए थे, ठीक है। और कार्बन मोनोऑक्साइड, मोनो डाइट क्या था, ये थी, ये चीज़ थी। कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, ये क्वेश्चन थे, ठीक है। यहाँ पे मोनोऑक्साइड है ये वाला, ऐसे क्वेश्चन थे। और हायर एजुकेशन में देखिए बात करें तो हायर लर्निंग थी, एनआरएफ रैंकिंग और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की थी। Evening में देखिए सार्थक से क्वेश्चन आया था, सार्थक क्या है, और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से। सो ये तो हो गए टॉपिक, कंपैरिजन भी हो गया कि मॉर्निंग Evening शिफ्ट में क्या क्या आए थे। अब बात करते हैं क्वेश्चन की। सबसे पहले मॉर्निंग शिफ्ट के क्वेश्चन देखेंगे, फिर देखेंगे Evening शिफ्ट के। सो देखिए पहला क्वेश्चन था मॉर्निंग शिफ्ट में कि a total of 324 coins of 20 paise and 25 paise makes a sum of rupees 71, the number of 25 paise coins is, ठीक है। तो 324 कॉइन्स हैं 20 पैसे के, 20 पैसे के, और 25 पैसे जो है वो बनाते हैं 71 रुपीज़। यानी कि देखिए 320 कॉइन है 20 पैसे के और 25 कॉइन्स को मिलाएं तो 71 इकहत्तर रुपये बनते हैं। So the number of 25 paise coins is, तो 25 पैसे के कॉइन्स कितने हुए, यानी कि 25 पैसे मिलके बनाते हैं इकहत्तर रुपये 71, तो 25 पैसे जो है उनके नंबर कितने हैं, ठीक है, कितने कॉइन्स को मिलाएं तो वो बनेगा। तो देखिए हमें पता नहीं है, जो चीज़ हमें पता नहीं होती हम क्या करते हैं, हम उसे एक्स मानते हैं। सो यहाँ पे क्या है, let the number of 20 paise coins be x, यानी कि देखिए यहाँ पे 20 पैसे था ना और यहाँ पे 324 कॉइन्स था, तो हमें पता नहीं है 20 पैसे के कितने कॉइन हैं, 20 पैसे 5 के कितने हैं। तो यहाँ पे क्या किया हमने 20 पैसे के कॉइन्स को एक्स मान लिया और उसमें नंबर ऑफ 25 पैसे कॉइन्स में क्या किया, 324 में से एक्स को माइनस कर दिया। हमने किसे माना एक्स, हमने 20 पैसे को एक्स माना और 324 कॉइन्स में 324 324 माइनस एक्स कर दिया, यानी कि इसमें इसको एक्स कर दिया, ठीक है, माइनस। अब देखिए यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पे क्या है 0.20, 20 का मतलब क्या है 20 पैसा, ठीक है। उसके बाद मल्टीप्लाई किया एक्स के साथ, यानी कि इसके साथ, और प्लस 0.25, यानी कि ये वाला 20 और ये वाला 25, ठीक है, इसको किया। अब देखिए अगर मैं 0.20 को मल्टीप्लाई करता हूँ एक्स के साथ प्लस 0.25 और जो twenty three twenty four minus x किया और साथ में ये जो था रुपीस यहाँ पे लिख दिया, तो ऐसे हो गया। उसके बाद देखिए हमने क्या किया, इसको सॉल्व किया। सॉल्व करने के बाद क्या है, एक्स की रकम एक जगह हो गई और दूसरी एक जगह आके इसका आ गया 7100 और 5x, ठीक है, is equal to 1000। ये सॉल्व करने के बाद आया, उसको किया तो आ गया x is equal to 200, यानी कि जो x की वैल्यू थी, यानी कि जो 20 पैसे के कॉइन्स थे वो कितने हैं, वो 200 रुपीज़ के कॉइन्स थे। तो हमने 320 में से 324 में से 200 माइनस किया तो हमारे पास 124 कॉइन्स आए, यानी कि 124 कॉइन्स आए 25 पैसे के, जिन्होंने मिला के 71 रुपीज़ को बनाया। ठीक है, उसके बाद देखिए व्हाट इज़ सव्यभिचारा। सव्यभिचारा क्या है, क्वेश्चन नंबर 2 है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है a middle term not uniformly but irregularly related to the major term. यानी कि देखिए मिडल टर्म क्या है, देखिए जो हेतु है, ठीक है, हेतु में क्या है कि कहते हैं ना हम कोई चीज़ किसके हेतु होती है, है ना, उसके हेतु होती है। So a middle term not uniformly but irregularly related to the major term. ठीक है, यानी कि देखिए जो मिड-, मिडल जो टर्म है, ठीक है, जो मिडल टर्म है वो यूनिफॉर्मली नहीं है। मिडल टर्म किसकी है, हेतु की, ठीक है, तो वो यूनिफॉर्म में नहीं है। सो जो इरेगुलर है, ठीक है, उसका वो मेजर टर्म है। यानी कि देखिए जो हेतु की जो मेजर टर्म है उसमें एक साथ चीज़ें नहीं है, तो वो क्या है, इरेगुलर है। सो एग्जाम्पल क्या है, देखिए इसकी एग्जाम्पल है जैसे ऑल बाइप्ड आर डॉग्स और बर्ड आर बाइप्स, तो इसका आंसर क्या आया, बर्ड आर डॉग्स। ठीक है, तो उसके देखिए क्वेश्चन नंबर 2 के बाद क्या क्वेश्चन नंबर 3 है, व्हाट इज मूकिट। मूकिट क्या है देखिए, अब देखिए MooKIT is a light weight MOOC. MooKIT क्या है, MooKIT is a light weight MOOC management system conceive, design and develop at IIT Kanpur targeting towards developing nation. अब देखिए जो, जो मूकिट है वो क्या है, वो लाइट वेट है मूक मैनेजमेंट का। यानी कि देखिए जो मूक है मैसिव ओपन ऑनलाइन जो कोर्सेज हैं, ठीक है, और उसको जो मैनेजमेंट सिस्टम कंसीव है, इनकी मूक को मैनेजमेंट कौन करता है, मूकिट। ये किसने डेवलप किया है, ये डेवलप किया है आईआईटी कानपुर से, ठीक है। और MooKIT an open source MOOC management software has been used in more than 60 courses so far in India and abroad. देखिए अब इंडिया और भारत की बात करें तो मूकिट का यूज़ होता है, ठीक है। ये मूकिट क्या है, मूक को मैनेजमेंट करने वाला सॉफ्टवेयर, यानी कि जो मूक है तो मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स जो है जिसमें आप ऑनलाइन फ्री कोर्स कर सकते हैं, उसको मैनेज करने के लिए मूकिट को बनाया गया है। ये एक मूकिट जो है मूक का सॉफ्टवेयर है, ठीक है। व्हाट इज मूडल फॉर? अब देखिए मूडल क्या है। Moodle is a learning platform design to provide educator, administrator and learning with a single robust, secure and integrated system to create personalized learning environments. इनकी मॉडल क्या है, ये एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसे डिज़ाइन किया गया है किसके लिए, एजुकेटर के लिए, एडमिनिस्ट्रेटर के लिए और लर्नर के लिए, ठीक है। एक सिक्योर इंटीग्रेटेड सिस्टम है, ठीक है, जिसमें क्या है, लर्निंग एनवायरनमेंट को बनाया जा सके, यानी कि जिनको पढ़ना है, लर्नर्स हैं, एजुकेटर है, एडमिनिस्ट्रेटर है, वो आराम से अच्छे से पढ़ सके, वो है मॉडल, ठीक है। You can download the software on to your own web server और ask one of knowledgeable Moodle partner to assist you. देखिए जब आप मॉडल को डाउनलोड करेंगे अपने वेब ब्राउज़र में, ठीक है, वेब सर्वर पे, तो सॉफ्टवेयर के अंदर देखिए जो आपको नॉलेजेबल चीज़ें होंगी आप असिस्ट कर सकते हैं किसी से। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप किसी से भी उसकी जानकारी ले सकते हैं। सो नेक्स्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। सबसे ईजी था, कितने गोल्स हैं इसके, तो देखिए इसके सत्रह गोल हैं, यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे फिफ्थ लिखा हुआ है। तो एक ऐसा था गैप, देखिए 123, 130, 137, आपको पता है कि इसमें देखिए इसमें 137 का गैप था, ठीक है। तो 260 जो है उसके बीच में क्या था, ये रकम बतानी थी आपको। तो देखिए आपको मैंने ये सारा ही इसमें बता दिया कि अगर हम सेवन सेवन का डिफरेंस करें यहाँ से यहाँ तक, तो ये चीज़ें टर्म्स आती हैं, तो इसके पीछे वाली टर्म जो है उसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। सो सी बी सी एस की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, ये क्वेश्चन था। तो what is Swayam Prabha, Swayam Prabha क्या है, अब देखिए आपको पता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे गलत लिखा है, यहाँ पे थर्टी टू नहीं, यहाँ पे थर्टी फोर है, ठीक है। स्वयं प्रभा के कितने चैनल हैं, थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फोर चैनल है स्वयं प्रभा के। सो ये क्या है कि पहले देखिए थर्टी टू थे, लेकिन अब थर्टी फोर है। तो थर्टी फोर में क्या है, जो चैनल है इसके स्वयं प्रभा के, जैसे मान लीजिए आपको कोई कोर्स करना है तो आप कोर्स कर सकते हैं। मान लीजिए आप जॉब करते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग वहाँ पे जॉब के साथ साथ आप अपनी स्टडी भी कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए हाई क्वालिटी एजुकेशनल प्रोग्राम आपको दिया जाता है twenty four into seven basis पे, यानी कि हफ्ते के सातों दिन चौबीस घंटे आप इसमें स्टडी कर सकते हैं। तो जी फाइव जी फिफ्टी सैटेलाइट तो है, तो इसमें यूज़ किया जाता है, जिसके ज़रिए आप इसमें आराम से स्टडी कर सकते हैं। सो ये चैनल अपलिंक किससे है, बिसाख जो गांधीनगर में है, यानी कि गुजरात में है। और कंटेंट्स कौन प्रोवाइड कराता है इसके अंदर, N P TEL, I I T, U G C, C E C और इग्नू। हो सके तो आप इसकी फुल फॉर्म भी याद करके जाइए, हो सकता है इनकी फुल फॉर्म भी एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। सो ये तो थे मॉर्निंग शिफ्ट के एग्ज़ाम। अब बात करते हैं Evening शिफ्ट के बारे में। सो व्हाट मूक मीन्स, अब देखिए मूक का क्वेश्चन आ गया ना, पहले आया था मूक इट का, अब आया मूक का। मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज इसकी फुल फॉर्म है। सो मूक क्या है, ये ऑनलाइन कोर्सेज है। So model for delivering learning content online to any person who want to take a course with no limit known on attendance. यानी कि देखिए आप ऑनलाइन कोर्स करना चाहते हैं, कोई भी पर्सन ऑनलाइन कोर्स करना चाहता है तो वो मूक के जरिए कर सकता है, ठीक है। What Mac means, Mac की मैक क्या है, अब देखिए मीडिया एक्सेस कंट्रोल वो है मैक, एन एंक्रोनिक ठीक है, acronym for media access control. MAC is a network sub layer that control transmission hardware. अब देखिए जो हार्डवेयर है उसे कंट्रोल करता है, ठीक है। और Mac refers to the brand name and registered trademark for a line of laptop and desktop computer from Apple. अब देखिए मैकबुक आती है एप्पल की, ठीक है। एप्पल का मैकबुक डेस्कटॉप होता है, जैसे हमारा कंप्यूटर है, हमारा लैपटॉप है, ऐसे ही एप्पल का मैकबुक आता है। होता वो कंप्यूटर लैपटॉप है, लेकिन एप्पल की कंपनी की वजह से उसे उन्होंने नाम रखा है मैक। वो थोड़ा सा सुपीरियर है, थोड़ा सा बेहतर है आम कंप्यूटर से, ठीक है, वो है Mac. So what are M D Gs and S D Gs. देखिए क्वेश्चन था कि millennium development goal, sustainable development goal क्या है। देखिए मॉर्निंग शिफ्ट में भी आया था, इवनिंग इवनिंग में भी आया है, ठीक है, इवनिंग और मॉर्निंग दोनों में ही आया है। सो यूनाइटेड नेशन की जो कॉन्फ्रेंस है उसमें देखिए रियो डे जनेरो में 2012 में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लेके आए थे पहली बार, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बना 2012 में रियो डी जनेरो में, जब यूनाइटेड नेशन यूएन की कॉन्फ्रेंस थी, ठीक है। So SDG replace the Millennium Development Goal which start a global effort in 2000 to tackle the indignity of poverty. अब देखिए एमडीजी के बाद आया एसडीजी, यानी कि पहले आई थी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, उस उसमें आठ थे, ठीक है, गोल्स, लेकिन एसडीजी में लेके आए सत्रह गोल, ये इसका रिप्लेसमेंट था, ठीक है। और देखिए ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सत्रह है, ये लिखे हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल यहाँ पे एट है, आप इसे भी पढ़ सकते हैं। पहले ये थे, फिर बाद में ये आए। सो व्हाट इज़ सार्थक, ये लास्ट क्वेश्चन है। देखिए इतने ही क्वेश्चन पता चल पाए हैं तो आपको मैंने बता दिए यहाँ पे। तो सार्थक क्या है, देखिए students and teacher holistic advancement through quality education, तो इसको कहते हैं सार्थक, ये इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में से इम्प्लीमेंट किया जाएगा, लागू किया जाएगा। तो ये है क्या, तो the programme aims at providing on all around development for students at primary and secondary level, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं उनका प्राइमरी लेवल और उनका सेकेंडरी लेवल, ठीक है, उसे क्या है कि हर तरह से क्या है डेवलप करना, ठीक है। सार्थक का मेन मोटिव क्या है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनका प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल में क्या है, सभी तरफ से क्या है डेवलपमेंट करना। और ये क्या है, ये एक सेफ, सिक्योर, इंक्लूसिव और कंडक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट देगा स्टूडेंट्स को भी और टीचर्स को भी। आपको पता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में बहुत सारे चेंजेस की गई हैं, एक रिफ्रेश एक पॉलिसी है जिसकी ज़रूरत थी देश को, तो वो लेके आए हैं, तो जल्द से जल्द ही लागू हो जाएगी।